नमस्कार दोज़तों मैं एक स्नेक रेस्क्यू किया हूँ कुछी देर पहले तो इसने में अंगली पे वाइट किया है और यह जो साप है इसका इंगलीस में नाम है कॉमन वॉल्फ और हिंदी में नाम है सामाने को रियला तो दोज़तों यह नोन विनेमस होता है इसमें कोई कई जैरनी होता है और इसी परकार का एक साप और है जो काले कलर में होता है और इसके ऊपर यह जैसे डॉट दिखाई दे रहे है यह लाइनिंग ऐसी की ऐसी होती है मगर वो काले कलर में होता है और वो बहुत ही जहरिला होता है तो ये तो common wolf snake है इसमें तो कोई जहर नहीं होता और इसकी जो ये दारी होती है यह आप देख सकते हैं कि एक-एक lining छोड़ के इसकी दारी है और नीचे से इसका ये pattern है और आप इसे अच्छी तरह से पैचान सकते हैं और मूह मूह इसका बदाम के जैसे बदामी तोर पर जैसे बदाम के जैसे चिपटा मूह है इसका और यह रात में निकलता है उसका खास बोजन है छिपकलियां और छोटे में डख तो फ्रेंड यह जो साप है यह नोन विनेमस होता है ना इसमें कोई जैर होता है अगर यह किसी को काट भी ले तो कोई नुकसान नहीं होता है और इसके छोटे छोटे दांत होते हैं और इसकी जो लार है इसकी लार में वैक्टिरिया होता है जो की छिपकलियों को इसे खाने स संसे किलार में वैक्टिरिया हो जाता है और इस इंसान की मौत नहीं होती और ये सांप मैं और जुलाई में अंडे देता ए और सीत कालिन में सीत निंद्रा में रहता है तो मैंने इसको rescue कर लिया है और मैं इसको छोड़ने के लिए जाऊँगा लेकिन मेरे पास क्या है कि camera में नहीं होने के कारण से मैंने इसको दिखा नहीं सकता पूरी तरह से तो आपको फिर से एक बार दिखाना चाहूँगा कि इसके जो यह होती है इसको पैचान के आप इस साप के बारे में जान सकते हैं एक ऐसा ही साप और होता है जिसका नाम इंगलीज में common crate होता है और वो साप अगर काट ले तो इनसान की दो से धाई घंटे में मोत हो जाती है और रात में निकलता है और ये भी रात में चैनल के साथ नहीं अभी तक जुड़े है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें आने वाली वीडियो की नोटिपिकेशन पाने के लिए गंटे वाले निशान को दबा कर नोटिपिकेशन ओन कर लें ताकि जब भी में मैं कोई साप पकड़ूं मुआ आपको दिखा हूँ आराम से तो दोस्तो मैं इसको रिलिफ करने के लिए जाऊँगा थोड़ी देर में तो आप देख सकते हैं चिकना मू बदामी तोर पे और पूरा इसका पेटन तो इसी के साथ बंदे मात्रम जैभीम तो दोस्तो मैंने इस साप को छोड़ दिया हूँ और इसको मैं रेस्क्यू किया था तो ये बहुत ही गुस्से में था तो ज्यादा दूर नहीं छोड़ा हूँ इसको में की आवादी में छोड़ा हूँ ताकि यह यहाँ पे रह सके और चुवे चावे खाके अपना जीवन व्यापन कर सके तो इसको आपकी लाइनिंग दिखाऊंगा तो इसकी लाइनिंग आप देख सकते हैं दोस्तों आराम से और मैंने इसको आजाद कर दिया है तो दोस्तों हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सेर करें लाइक करें कमेंट करें और सस्क्राइब करना ना भूले क्योंकि आप चैनल को सस्क्राइब करेंगे तब ही मैं आगे बढ़ूँगा अगर आप मेरे चैनल को सस्क्राइब नहीं करेंगे तो मैं आगे नहीं बढ़ पाऊँगा ठीक है दोस्तो तो सांप अब धीरी धीरे जा रहा है